क्या आप भी zerodha में अपना demat account ओपन करने जा रहे हैं? तो ये वीडियो आपके लिए। इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं zerodha में demat account ओपन करने के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ेगी, इसके अलावा क्या डॉक्यूमेंट देना सेफ है और आपका अकाउंट कितने दिन में ओपन होगा, और सबसे लास्ट में जानेंगे zerodha में कितने चार्जेस लगते हैं यदि आप इंट्राडे करें या लॉन्ग टर्म के लिए शेयर खरीदें। इसके अलावा यहाँ पर आपको हर महीने कितना एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस देना है, तो सब जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। तो इस वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत करिएगा, अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर आपको कौन-कौन सी डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले आपके पास होना चाहिए आपका आधार कार्ड। आपका जो आधार कार्ड है वो अपने मोबाइल नंबर से लिंक होना चाहिए। दूसरा है आपका पैन कार्ड और तीसरा है आपकी बैंक डिटेल्स, यानी आपका बैंक में अकाउंट होना चाहिए। इसके अलावा यहाँ पर आपसे आपकी एक सेल्फी मांगी जाती है। zerodha की तरफ से आपको एक नंबर दिया जाएगा, वो नंबर आपको एक वाइट पेपर पर लिखना है और उस नंबर को पकड़कर आपको अपनी एक सेल्फी अपलोड करना है। इसके अलावा यहाँ पर आपसे आपकी कुछ पर्सनल इन्फॉर्मेशन ली जाएगी, जैसे आप क्या करते हैं, कितना कमाते हैं, तो सारा कुछ यहाँ पर आपको फिल कर देना है। एक बात का आपको ध्यान रखना है कि जो भी डिटेल्स आप डालते हैं वह सभी एक ही इंसान की होनी चाहिए। यदि आपने पैन कार्ड किसी और का दे दिया, बैंक डिटेल्स किसी और के दे दी, तो यहाँ पर आपका जो demat account है वो ओपन नहीं होगा। अब बात करते हैं क्या है सभी डॉक्यूमेंट देना सेफ है, तो इसका आंसर है यस। यहाँ पर आपको सभी डॉक्यूमेंट देना एकदम सेफ है, क्योंकि इसे रेगुलेट किया जाता है सेबी द्वारा और सेबी अंडर गवर्नमेंट आती है। तो यहाँ पर आपको कोई भी परेशानी नहीं होने वाली है, क्योंकि यहाँ पर एक जैसे आप अपना बैंक अकाउंट ओपन करते हैं उसी प्रकार यहाँ पर आपका demat account ओपन होता है। बस आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जब आप अपना demat account ओपन करें तो आप ब्रोकर की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर ही अपना demat account ओपन करें, तब भी जाकर यहाँ पर आपको कोई भी परेशानी नहीं होने वाली है। तो zerodha का demat account ओपन करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ जाकर आप अपना zerodha के साथ demat account ओपन कर सकते हैं। अब बात करते हैं आपका जो zerodha का demat account है वो कितने दिन में ओपन होगा। तो इसमें कई बार तीन दिन तक लग सकते हैं। zerodha की तरफ से लिखा हुआ आता है कि यहाँ पर आपको 72 घंटे लगते हैं आपका demat account ओपन होने में। और कई बार आपका जो अकाउंट है वो रिजेक्ट हो जाता है कई रीज़न की वजह से, यदि आप कोई गलत डॉक्यूमेंट डाल देते हैं। जब आप गलत डॉक्यूमेंट डालेंगे तो उसका रिजेक्शन का कारण आपके मेल पे रिसीव होगा, तो वहाँ पर आपको चेक करना है और उसे सही करके वापस आपको रीअप्लाई कर देना है। इसके अलावा यहाँ पर आपको मैसेज के थ्रू और आपके मेल पर आपका जो यूज़र आईडी और पासवर्ड है वो आपको देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं zerodha के चार्जेस के बारे में। तो यहाँ पर जब आप zerodha के साथ demat account ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको वन टाइम फीस देनी होती है अकाउंट ओपनिंग के नाम पर दो सौ रुपये। इसके अलावा यहाँ पर आपसे एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस लिए जाते हैं जो कि साल के होते हैं तीन सौ रुपये प्लस जीएसटी। लेकिन zerodha आपसे क्वार्टरली चार्ज करेगा seventy five rupees plus GST, यानी तीन महीने में यहाँ पर आपसे seventy five rupees plus GST charge करेगा zerodha एनुअल मेंटेनेंस के नाम पर। अब बात करते हैं इंट्राडे चार्जेस के बारे में। यदि आप zerodha में इंट्राडे करेंगे तो यहाँ पर आपको 0.03% या ट्वेंटी रुपीज़ जो भी दोनों में से कम होगा यहाँ पर आपको पर ऑर्डर चार्ज देना होगा।
ये आपके टर्नओवर पे डिपेंड करेगा, यदि ज़्यादा टर्नओवर रहेगा तो यहाँ पर आपको मैक्सिमम ट्वेंटी रुपीज़ पर ऑर्डर देना होगा। और वहीं यदि आप ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं तो यहाँ पर आपको फ्लैट ट्वेंटी रुपीज़ पर ऑर्डर देना होगा, यानी बाइंग पे ट्वेंटी रुपीज़ और सेलिंग पे ट्वेंटी रुपीज़, तो टोटल मिलाकर आपका चालीस रुपये ब्रोकरेज हो जाएगा। अब बात करते हैं डिलीवरी चार्जेस के बारे में। तो zerodha आपसे कोई भी ब्रोकरेज चार्ज नहीं करता जब आप लॉन्ग टर्म में यानी डिलीवरी में शेयर बाय करते हैं। यहाँ पर एकदम फ्री है, कोई भी ब्रोकरेज यहाँ पर आपको नहीं लगेगा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि आप zerodha के साथ अपना demat account ओपन करने जा रहे हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहां से जाकर आप zerodha के साथ अपना demat account ओपन कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।